सो गाइज जब भी आप इंटरनेट से कनेक्टेड होते हो आपके सारे पैकेट्स है ना, मतलब फॉर एग्जांपल आप youtube.com पे गए, so in that case youtube.com पे जाने वाला जो भी डेटा होगा पहले यूट्यूब के सर्वर पे नहीं जाएगा, पहले आपके लोकल राउटर पे जाएगा या फिर आपके यहाँ पे हब होगा या जो भी आपका यहाँ पे लोकल जो भी एक्सेस पॉइंट है। सो एक्सेस पॉइंट यानी जो भी राउटर होगा आपके घर पे लगाया हुआ या फिर इंटरनेट प्रोवाइडर का आपका डोंगल दिया हुआ होगा। सो बेसिकली वो एक्सेस पॉइंट होता है जहाँ से इंटरनेट आपको मिलता है, आपके कंप्यूटर को मिलता है एंड पहले वहाँ पे जाएगा। सो अब हैकर्स क्या करते हैं, पैकेट्स को स्निफ करते हैं इवन इन वायरलेस कनेक्शन। अगर आपका फ़ोन वायरलेसली वाईफाई पे कनेक्टेड है तो हैकर्स क्या करेंगे, वो जो पैकेट्स जा रहा होगा वो वायरलेसली जा रहा होगा। अब आपके पास पासवर्ड है इसलिए आप कनेक्टेड हो वाईफाई से एंड आपका पैकेट इसलिए आप डायरेक्टली राउटर को भेज रहे हो, बट यूजुअली वायर्ड कनेक्शन में डायरेक्ट जाता है बट वायरलेस कनेक्शन में डायरेक्ट नहीं जाता। इन that case router के पास चला जाता है। सो अब वायरलेस कनेक्शन में क्या प्रॉब्लम होता है कि वायर्ड कनेक्शन में एक्चुअली वायर के थ्रू जाता है, जबकि वायरलेस कनेक्शन में वो ब्रॉडकास्ट होता है। मतलब अगर आप youtube.com पे जाओगे एंड वाईफाई से आपका फ़ोन कनेक्टेड है तो आपका फ़ोन सब जगह वो पैकेट्स भेजेगा, मतलब आपके पूरे एरिया में, आपके पूरे घर में भेजेगा एंड हवा में वो पैकेट्स होते हैं। सो पैकेट स्निफिंग और कुछ नहीं होता है, ये पैकेट्स को कैप्चर करना होता है, उसको एनालाइज करना होता है। सो अब ये पैकेज को कैप्चर कैसे करते हैं वो भी प्रैक्टिकली देखते हैं एंड एनालाइज करते हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें आपको मिलती है, क्या-क्या डेटा मिलता है, क्योंकि ये पैकेज के अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें होती है, मतलब इंक्लूडिंग आपके वाईफाई का पासवर्ड, सिक्योरिटी की, सारी चीज़ें एंड इवन कुकीज़ होते। कुकीज़ मतलब आपने अगर फेसबुक पे लॉगिन किया है तो फेसबुक को कैसे पता चलेगा कि आपका ही कंप्यूटर लॉग्ड इन है एंड कोई भी लॉगिन नहीं हो पाता, राइट। सो उसको कुकीज़ बोलते हैं। कुकीज़ से सेशन स्टोर होते हैं। सो बेसिकली आपके वाईफाई के पैकेट्स में या आपके पैकेट्स में बहुत ज़्यादा चीज़ें होती है। सो मैं अभी क्या करूँगा, मैं लिनक्स में हूँ, काली लिनक्स में मैं लॉग इन कर लूँगा एंड उसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग basically I W config type किया है हम लोग ने एंड यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि वायरलेस नेटवर्क कनेक्टेड है, डब्ल्यू लैन ज़ीरो आप देख सकते हो एंड ये मॉनिटर मोड में है। आपको पता ही होगा मॉनिटर मोड में कैसे डालना है। So for example if you can see U S B में मेरे पास यहाँ पे वाईफाई कार्ड या वाईफाई अडेप्टर कनेक्टेड है। हम लोग ने ऑलरेडी देख चुके हैं मॉनिटर मोड क्या होता है एंड इन केस अगर आपको नहीं पता, मॉनिटर मोड बेसिकली एक ऐसा मोड होता है जिससे आप सारे कनेक्शंस को एक्चुअल में, मतलब रियलिटी में आप उसको कैप्चर कर पाओ एंड ये ऑटो पायलट जैसा होता है ना, वो नॉर्मल मोड होता है एंड मैनुअल कंट्रोल आप दे रहे हो आपके वाईफाई कार्ड को। सो अब यहाँ पे कैसे मॉनिटर मोड अनेबल करना है, आपको जस्ट टाइप करना है I W config W LAN zero mode monitor. यहाँ पे हम लोग ने क्या किया, I W config डब्ल्यू लैन ज़ीरो को बोला है कि मॉनिटर मोड में जाने। फिर हम लोग ने टाइप किया I W config monitor W LAN zero up, इसका मतलब वाईफाई फिर से स्टार्ट हो गया है। अब अगर हम लोग I W config type करते हैं, एज you can see यहाँ पे मॉनिटर मोड आ गया है। सो मॉनिटर मोड कैसा होता है, एक प्लेन है, प्लेन अगर नॉर्मली ऑटो पायलट पे हो तो ऑटोमेटिकली वाईफाई को कनेक्ट हो रहा है एंड ये नॉर्मल मोड होता है, ये नॉर्मल लोग यूज़ करते हैं। मॉनिटर मोड कैसा होता है, बेसिकली एक प्लेन को हम लोग मैनुअल मोड में डालते हैं एंड उसके बाद हम लोग बताते हैं उसको कि कैप्चर करना है डेटा। सो अभी यहाँ पे मैंने कैप्चर करने के लिए चालू कर दिया। अब यहाँ पे आपको लिस्ट दिखाएगा आसपास के नेटवर्क्स, आसपास क्या-क्या राउटर्स हैं, क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं एंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ें दिखा रहा है। एंड जैसे ही मेरा फ़ोन कनेक्टेड है राउटर से, वैसे ही बहुत और लोगों का भी कनेक्टेड होगा। यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेल्स दिखाता है। अगेन मैं वापस से करूँगा ताकि आपको पता चले क्या-क्या चीज़ें हो रही है। So as you can see अभी यहाँ पे B S S I D मतलब B S S I D है एंड राउटर का नेम है। यहाँ पे E S S I D मतलब राउटर का नेम है। ऑथेंटिकेशन टाइप है P S K and P S K two वगैरह, W P A two, encryption लिखा हुआ है, एम बी लिखा हुआ है, चैनल लिखा होता है। अब चैनल्स होती है, अलग-अलग चैनल पे राउटर्स होते हैं। सो यहाँ पे दो नेटवर्क्स दिखा रहा है एज you can see मेरे मैक में एंड आसपास दो नेटवर्क्स नहीं है, एक्चुअली तीन है। सो तीसरा वाला हिडन होगा तो भी वो दिखाएगा। सो हिडन नेटवर्क भी दिखाता है। सो मेरे यहाँ पे दो ही नेटवर्क्स दिखा रहा है, बट एक्चुअल में तीन नेटवर्क है आसपास। ये जो हम लोग कर रहे हैं बेसिकली ये एक्चुअली पैसिव फुटप्रिंटिंग है, यानी हम लोग राउटर को टच नहीं किए अब तक एंड राउटर के साथ कुछ कम्युनिकेशन नहीं हुआ, हम लोग ने ना डिवाइस को कोई टच किया है एंड यहाँ पे हम लोग सिर्फ हमारा क्या काम कर रहे हैं, हम लोग दूर से काम कर रहे हैं, दूर से देखने का काम होता है ना, ऐसे काम कर रहे हैं हम लोग। अब तक हम लोग ने राउटर को टच नहीं किया ना कुछ किया है। सो बेसिकली ये ऐसा होता है एंड चैनल्स अलग-अलग होते हैं, बारह चैनल्स होते हैं एंड हर एक चैनल पे अलग-अलग चैनल पे राउटर्स काम करते हैं एंड आप सेट भी कर सकते हो, चैनल को चेंज भी कर सकते हो राउटर सेटिंग्स में, बट uh, कुछ इस तरह से कम्युनिकेट करते हैं एंड इतना डेटा जा रहा है आ रहा है, स्टेशन का नाम है, कौन भेज रहा है डेटा, किसको जा रहा है, बहुत ज़्यादा डिटेल्स होते हैं। बैकन्स और कुछ नहीं होते, बीकन्स बेसिकली पैकेट्स हैं एंड क्या-क्या डेटा जा रहा है वो दिखा रहा है, कितना डेटा गया। सो यहाँ पे ये जो डी, ये जो है ये मेरा डिवाइस है एंड मेरा राउटर कनेक्टेड है एक्स डी ए से, मेरा फ़ोन कनेक्टेड है एक्स डी ए नाम के एक वाईफाई से। सो यहाँ पे वो डिटेल्स दिखा रहा है। यहाँ पे हम लोग ने देख लिया कि क्या-क्या पैकेट्स आपको मिल रहे हैं, कैसे वो स्कैन कर रहा है, आठ मिनट से स्कैन कर रहा है। यूजुअली हैकर्स क्या करते हैं, ये ओवरनाइट लगा के रखते हैं, यानी कि अगर आपको कोई वाईफाई नेटवर्क हैक करना है तो ओवरनाइट ये चालू होगा एंड ये लगा के रखेंगे एंड उसके बाद आप सिलेक्ट भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको सिर्फ एक्स डी जो राउटर का नाम है, जो वाईफाई का नाम है एक्स डी है, अगर वही वाला आपको हैक करना है एंड वही वाले उसके ही पैकेट सारे ग्रैब करने हैं तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हो, जो कि मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। फ़िलहाल के लिए आप इतना समझ लीजिए, आपका डिवाइस, आपका फ़ोन अगर राउटर से कनेक्टेड है, वाईफाई से कनेक्टेड है, तो वो हवा में ब्रॉडकास्ट करता है सारे पैकेट्स एंड आप जो भी फेसबुक पे जा रहे हो, जो भी कर रहे हो, वो हवा में होता है। एंड अगर किसी के पास मॉनिटर मोड वाला कार्ड होगा तो डेफिनेटली वो सारी चीज़ें कैप्चर कर पाएगा एंड वो देख पाएगा क्या क्या चल रहा है। एंड इसमें आपको हिडन वाईफाईज भी पता चलेंगे एंड आगे हम लोग डीप में जाके इसको और डीप में पैकेट्स को एनालाइज करेंगे। एंड पहले तो हम लोग सीखेंगे पैकेट्स को कैसे कैप्चर करना है डिटेल में। मतलब अभी यहाँ पे हम लोग सारे पैकेट्स कैप्चर कर रहे हैं, बट एक्चुअल में आपको डीप डीप में जाके खाली एक ही राउटर के पैकेट्स को या एक ही राउटर में भी एक ही डिवाइस के पैकेट्स को अगर आपको कैप्चर करना है वो कैसे करते हैं, फिर एनालाइज कैसे करते हैं, सेव कैसे करते हैं पैकेट्स को।